हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे एएस coaching center में। जैसा कि आप में से किसी ने मुझसे कहा था कि मैम परिवार से संबंधित क्वेश्चन लाइए, नेक्स्ट टॉपिक आप क्या किस टॉपिक पे देखना चाहते हैं ऑब्जेक्टिव फॉर्म में अपनी तैयारी को और अच्छे करने के लिए, तो आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा कि आप कौन से टॉपिक से नेक्स्ट देखना चाहते हैं। वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक एक शेयर एक सब्सक्राइब मुझे मोटिवेट करता है। तो मुझे मोटिवेट करते रहिए ताकि मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियो बनाती रहूँ। तो आते हैं हम आज अपने पहले क्वेश्चन पे। जैसा कि सारे भी क्वेश्चन आप जानते हैं कि किसी न किसी एग्ज़ाम में पूछे गए हैं, तो एग्ज़ाम डेट एंड एग्ज़ाम के नेम के साथ हैं। तो आते हैं अपने पहले क्वेश्चन पे। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है आज का हमारा पहला क्वेश्चन है कि वह संसाधन जो वातावरण में उपस्थित है किंतु प्रयोग नहीं किए गए हैं क्या कहलाते हैं? रिजर्व संसाधन, भंडारण, विकसित संसाधन, संभावित संसाधन। ये क्वेश्चन है सीटेट में भी आता है अक्सर कि वह संसाधन कौन सा है जो वातावरण में उपस्थित है किंतु इसका प्रयोग नहीं किए जाते हैं, तो क्या कहलाते हैं? ये यूजीसी नेट 2019 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो ये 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 संभावित संसाधन कहलाते हैं। ऑप्शन डी सही होगा। ऑप्शन डी सही होगा। वह संसाधन जो वातावरण में उपस्थित है किंतु प्रयोग नहीं किए जाते संभावित संसाधन कहलाते हैं। आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि सूची एक को सूची दो से मिलान करना है। तो पहला में है व्यक्ति व्यक्ति संसाधन। आप देख रहे हैं नीचे कूट में भी आंसर है, हम डायरेक्ट आंसर देख लेते हैं क्योंकि ऐसे टाइम ज़्यादा लगेगा। ये क्वेश्चन भी यूजीसी नेट 2019 में पूछा गया है, तो इसका हमारा सही आंसर होगा option number A, option A सही होगा। व्यक्ति संसाधन का हो जाएगा रचनात्मक ज्ञान, व्यक्ति संसाधन रचनात्मक ज्ञान, ऑप्शन फोर। व्यक्ति ज्ञान, व्यक्तिक संसाधन, रचनात्मक ज्ञान, रचनात्मक और ज्ञान होगा। मित्र संसाधन, मित्र संसाधन आ जाएंगे सामाजिक संबंध मित्रता में, बी का वन होगा। सामुदायिक संसाधन, सामुदायिक संसाधन किसमें आएंगे? सी का हो जाएगा फाइव। सामुदायिक संसाधन बैंक एवं विद्यालय हैं, क्योंकि ये समुदाय में सबको इस्तेमाल कर सकता है। सी का हो जाएगा फाइव। एंड डी है पारिवारिक संसाधन। पारिवारिक संसाधन का इस्तेमाल घर एवं उपकरण है, क्योंकि घर परिवार, घर में परिवार ही रहते हैं इसलिए डी का हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि योग्यता और कौशल यह है डैश के साधन है। तो समुदाय, व्यक्ति, नैसर्गिक या फिर परिवार, ये डीएसएसबी पीजीटी 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है। योग्यता और कौशल डैश कहलाते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? तो ज़ाहिर सी बात है कि हम संसाधन पढ़ रहे हैं तो यहाँ मानवीय और गैर मानवीय का ज़्यादातर ध्यान रखा जाएगा। तो योग्यता और कौशल ये मानवीय संसाधन होंगे क्योंकि ये व्यक्ति में अंदर निहित होते हैं। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, व्यक्तिगत, सभी के अलग अलग होते हैं और ये मानवीय लिखा रहता है तो मानवीय भी होते हैं। Option number B, option B होगा। योग्यता और कौशल यह व्यक्तिगत साधन के उदाहरण है। विशेष क्षमता की परिभाषा किसी विशेष में किसी विशेष व्यक्ति की क्षमता, जैसे कि संगीत या गणित, जैसे कि लता मंगेशकर गाना गा सकती है तो सचिन तेंदुलकर क्रिकेट खेल सकते हैं, ये उनकी विशेष योग्यता एवं कौशल हुई, विशेष योग्यता एवं कौशल हुई। हम आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ये टीजीटी झारखंड में पूछा गया क्वेश्चन है। समुदायिक समुदाय संसाधन का एक उदाहरण निम्नलिखित में से कौन सा है? पानी, समय, कौशल या फिर धन। तो समुदाय संसाधन का एक उदाहरण निम्नलिखित में से कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। इसमें आंसर दिया हुआ है, एक्चुअली मैंने ध्यान नहीं दिया। तो समुदाय संसाधन का एक उदाहरण निम्नलिखित में से कौन सा है? पानी, समय, कौशल, धन। तो इसमें से हो जाएगा पानी। पानी समुदाय संसाधन का एक उदाहरण है। ऑप्शन ए सही होगा। समुदाय संसाधन का एक उदाहरण पानी है। मानव जीवन के लिए जल का उतना ही महत्व है जितना कि वायु। जिस प्रकार मानव वायु के बिना जीवित नहीं रह सकता है, उसी प्रकार जल का अभाव भी मनुष्य, जल के अभाव में भी मनुष्य ज़्यादा देर तक जीवित नहीं रह सकता है। और ज़्यादा देर तक अगर उसे जल ना मिली तो वो मृत्यु के भी, उसे मृत्यु भी, मृत्यु की भी प्राप्ति हो सकती है, मतलब वो आदमी मर भी सकता है। तो जल एक सामुदायिक संसाधन है, इसका सभी उपयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि पारिवारिक संसाधन प्रबंधन में निम्नलिखित सभी अवधारणाएँ शामिल हैं, केवल एक को छोड़ के। तो व्यक्ति, व्यक्तियों की आत्मनिर्भरता, गतिशील वातावरण, विश्व मौद्रिक अदला बदली प्रणाली की समझ, परिवार के लोगों की बुनियादी ज़रूरतों को पूरा करना, करने का प्रयास। तो क्या होगा? ये उत्तराखंड असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है 2015 का।
तो व्यक्तिगत, सॉरी, पारिवारिक संसाधन प्रबंधन में निम्नलिखित सभी अवधारणाएँ शामिल हैं, केवल एक को छोड़ के। तो किसी, तो इसका ऑप्शन सी सही होगा। जैसे कि अभी अब आपने इससे पहले वाले क्वेश्चन में देखा था, जिसमें कूट मिलान में था कि आपने देखा था बैंक एवं विद्यालय, बैंक एवं विद्यालय ये ये सामाजिक संसाधन है, सामुदायिक संसाधन है। ठीक उसी तरह मौद्रिक का अदला बदली भी सामुदायिक संसाधन है। ये पारिवारिक संसाधन या फिर व्यक्तिगत संसाधन में नहीं आएँगे, तो ऑप्शन सी सही होगा। पारिवारिक संसाधन प्रबंध में व्यक्तिगत आत्मनिर्भरता आता है, गतिशील वातावरण आता है, परिवार के लोगों की बुनियादी जरूरतों को पूरा करने का प्रयास आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि मानव संसाधन है, तो मानवीय संसाधन है सामान्य सुविधाएँ, वस्तुगत सामग्री, मनुष्यों में अंतर्निहित या फिर वित्तीय संपत्ति। तो इससे पहले के क्वेश्चन में अभी मैंने आपको बताया था कि मानव में जो निहित होंगे वो मानवीय संसाधन होंगे। ये यूपी असिस्टेंट 2019 में पूछा गया क्वेश्चन है। यूपी असिस्टेंट 2019 में पूछा गया क्वेश्चन है। इसका ऑप्शन सी सही होगा। इसका ऑप्शन सी सही होगा। मानव मनुष्य के अंतर्निहित संसाधन है। व्यवस्था की परिभाषा में संसाधनों का महत्व स्पष्ट रूप से दृष्टिगत होता है। अपने उपलब्ध साधनों द्वारा कोई व्यक्ति या परिवार अपने निर्धारित लक्ष्यों की प्राप्ति करता है। इस प्रकार व्यवस्था का एक महत्वपूर्ण चरण है। साधनों का संगठन करना उसे गतिशील बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि अमानवीय अमानवीय साधन जो कि सामाजिक सुविधाओं के अंदर आते हैं, तो पार्क है, उपभोक्ता है, पुस्तकालय है या फिर उपयुक्त सभी है। तो यहाँ पे अमानवीय पूछा है। पार्क तो मानव के अंदर निहित नहीं होता ना, ना ही उपभोक्ता के अंदर, ना ही पुस्तकालय। तो ये सारे ही सामाजिक सुविधाओं के अंतर्गत आएँगे। ये जी आई सी 2017 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो अमानवीय संसाधन है पार्क, उपभोक्ता केंद्र एवं पुस्तकालय, उपरोक्त सभी। ऑप्शन डी सही होगा। 116 नंबर क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ये क्वेश्चन टीजीटी राजस्थान में पूछा गया है। साधन होते हैं, सीमित होते हैं, असीमित होते हैं, सदैव अकेले काम में आने वाले होते हैं या फिर आसानी से उपलब्ध होते हैं। ये टीजीटी राजस्थान का पूछा गया क्वेश्चन है। तो साधन क्या होते हैं? तो साधन सदैव ही सीमित होते हैं। इसका ऑप्शन ए सही होगा। साधन कभी भी असीमित नहीं होता है और ना ही अकेले काम में आने वाला होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम अपने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि समय एक बहुमूल्य साधन है। तो समय एक कैसा बहुमूल्य साधन है? निहित है, अर्जित है, मानवीय है एवं गैर मानवीय है। ये टीजीटी राजस्थान में पूछा गया क्वेश्चन है। तो समय एक बहुमूल्य साधन है, ये क्वेश्चन का बहुत सारे आंसर सही हो सकते हैं। इसका क्रॉस कर क्रॉस नंबरिंग भी सबको मिलनी चाहिए, क्योंकि समय को मानवीय और अमानवीय दोनों में ही नहीं आ, मतलब काउंट किया गया है और ये दोनों ही ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल हैं। फिर भी एग्ज़ाम में आ, समय को एक मानवीय साधन माना गया है। एग्ज़ाम में समय को एक मानवीय साधन माना गया है। ऑप्शन सी सही होगा। हम आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्रोत अथवा साधनों पर सिर्फ ध्यान, सिर्फ तभी ध्यान दिया जाता है जब वह वर्तमान संदर्भ में उपलब्ध है और उन्हें स्वीकार किया जाता है। वह स्रोत या साधन जिसकी शायद वर्तमान में कोई उपयोगिता नहीं हो सकती, परंतु जिसके भावी उपयोग की संभावना है, उसे संसाधन नहीं समझा जा सकता। कूट आपके सामने है, आप कूट को देख के आंसर कर सकते हैं। ये यूजीसी नेट 2013 का क्वेश्चन है। 119 नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, ए ए सत्य है एवं ए और आर दोनों ही असत्य है। इसका ऑप्शन डी सही होगा, ए और आर दोनों असत्य हैं। आते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि प्रबंध के व्यवस्था उपागम को प्रबंधीय उपव्यवस्था में मांग के स्रोत और आगतों के संसाधन कौन से हैं? तो यहाँ इसको भी कूट में आंसर देना है। तो इसको कूट में आंसर देना, आप इसमें क्वेश्चन में देखिए कि प्रबंध की व्यवस्था उपागम में प्रबंधीय उपव्यवस्था के मांग के स्रोत में आगतों के संसाधन कौन से हैं? तो इसको कूट में आंसर देना है। कूट में आप इसको लिख सकते हैं ए में। अब चलिए मैं डायरेक्ट आंसर ही बता देती हूँ कि प्रबंध की व्यवस्था उपागम की प्रबंधीय उपव्यवस्था के मांग के स्रोत कौन-कौन से हैं। तो इसमें पहला आ जाएगा व्यष्टि एवं आवास, पहला आ जाएगा व्यष्टि एवं आवास, एवं दूसरा आ जाएगा पारिवारिक लक्ष्य, दूसरा होगा पारिवारिक लक्ष्य एवं तीसरा होगा परिवार की वस्तुएँ तथा सेवाएं, तीसरे में आ जाएगा परिवार की वस्तु एवं सेवाएँ, एवं चौथे में आ जाएगा कि समष्टि आवास की घटनाएँ। तो इसका आंसर होगा एक, दो, चार, पाँच, ये आंसर सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी कूट वाला क्वेश्चन है। यूजीसी नेट में ज़्यादातर क्वेश्चन बड़े लंबे होते हैं और कूट वाले होते हैं। ये 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो यहाँ कूट में मिलाना है कि व्यक्तिगत संसाधन के अंतर्गत क्या आते हैं, पारिवारिक संसाधन क्या है, सामुदायिक संसाधन क्या है एवं पर्यावरणीय संसाधन क्या है। यहाँ क्वेश्चन को देख के हम आंसर ठीक करेंगे। तो एक सौ, एक सौ इक्कीस नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? तो व्यक्तिगत संसाधन में आएगा कौन सा आएगा? व्यक्तिगत संसाधन में धन आएगा। पारिवारिक संसाधन, पारिवारिक संसाधन में कौन सा आएगा? पारिवारिक संसाधन में घर आएगा, क्योंकि घर में सभी लोग जब मिल के रहते हैं तो ही परिवार का निर्माण होता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है सामुदायिक संसाधन। सामुदायिक संसाधन के अंतर्गत कौन सा आएगा? सामुदायिक संसाधन के अंतर्गत वन आएगा, वन मतलब कि जंगल। नेक्स्ट है पर्यावरणीय संसाधन। पर्यावरणीय संसाधन के अंतर्गत कौन सा आएगा? तो पर्यावरणीय संसाधन के अंतर्गत ऊर्जा आएगा। फोर नंबर, तो व्यक्तिगत संसाधन एक का हो जाएगा पाँच, ऑप्शन डी इसका सही होगा। ऑप्शन डी इसका सही होगा। एक का हो जाएगा पाँच, बी का हो जाएगा एक, सी का हो जाएगा थ्री एंड डी का हो जाएगा फोर। आते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी कूट वाला क्वेश्चन है, यूजीसी नेट 2012 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो स्थानांतरण करना, स्थानांतरण करना क्या होगा? तो उपलब्ध संसाधनों का कम, कम करना। उपलब्ध संसाधनें जब कम हो जाती हैं तो व्यक्ति स्थानांतरण करने लगता है। जैसे कि आजकल रोजगार को हम देख सकते हैं, रोजगार की कमी की वजह से अधिकतर छोटे शहरों के लोग बड़े शहरों में जाना पसंद करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्पादन करना, उत्पादन करना क्या हो जाएगा? तो उत्पादन करना अतिरिक्त संसाधनों का सृजन करना है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। उत्पादन करना का हो जाएगा अतिरिक्त संसाधनों का सृजन करना। नेक्स्ट है कि निवेश करना, निवेश करना हो जाएगा संसाधनों की उपलब्ध, संसाधनों की उपलब्धता का समायोजन। निवेश करना हो जाएगा संसाधनों की उपलब्धता का समायोजन। नेक्स्ट है कि विनिमय या फिर लेन देन, तो विनिमय या फिर लेन देन का क्या हो जाएगा? संसाधनों की उपलब्ध, सॉरी सॉरी सॉरी, इसका ऑप्शन ए सही होगा। सूची एक का सूची दो से मिलान करना है तो ए का हो जाएगा थ्री, उपलब्ध संसाधनों को कम करना, उत्पादन का हो जाएगा चार, संसाधनों अतिरिक्त संसाधनों का सृजन करना, एंड थ्री सी का हो जाएगा, सी का हो जाएगा वन, संसाधनों की उपलब्धता का समायोजन एवं विनिमय एवं लेन देन का हो जाएगा समानों संसाधनों की समान सूची करना। सही है, ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी कथन वाला है, यूजीसी नेट 2012 का पूछा गया क्वेश्चन है। निर्धनता अनि निर्धनता अनिवार्यतः सामाजिक परिदृश्य है और केवल गौण रूप से ही भीतर परिदृश्य है, ये कथन है। कारण होगा कि निर्धनता सामाजिक आर्थिक निर्धनता सामाजिक आर्थिक परिदृश्य है जिससे समाज को उपलब्ध संसाधन कुछ की इच्छाओं को करने के लिए उपयोग किया जाता है, जबकि बहुतों की मूलभूत आवश्यकताएं भी पूरी नहीं होती हैं। तो यहाँ कौन सा आंसर सही हो जाएगा? 123 नंबर क्वेश्चन का आंसर सही होगा ऑप्शन नंबर बी, ए और आर दोनों ही सही होंगे। ऑप्शन बी सही होगा, ए और आर दोनों ही सही होगा। हम आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि मान यहाँ पे भी सूची वन और सूची दो का मिलान करना है। यूजीसी नेट 2012 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो मानवीय संसाधन, मानव संसाधन क्या होगा? तो मानवीय संसाधन अगोचर होता है, मानव संसाधन अगोचर होता है। ए का फोर हो जाएगा। देखते हैं ए के फोर में दो हैं तो ये दोनों तो यूं ही कट गए। ए के फोर, ए के ऑप्शन में ओनली दो ही ऑप्शन है, ए और बी। अब नेक्स्ट देख ले, देख लेते हैं संसाधन। संसाधन संसाधन के अंतर्गत क्या आ जाएगा? संसाधन अंतः संबंधित होता है, तो दो का आंसर हो जाएगा वन, अंतः संबंधित। तो देखते हैं दो का आंसर दोनों में ही वन दिया गया है। नेक्स्ट देख लेते हैं नेमी निर्णय। नेमी निर्णय के अंतर्गत क्या आता है? तो नेमी निर्णय के अंतर्गत आता है पुनः घटित होना। इसका ऑप्शन हो जाएगा पुनः घटित होना, तो ऑप्शन ए सही है। एंड डी अनुपात का हो जाएगा तीसरा स्वर्णमित आयतकार, डी का हो जाएगा स्वर्णमित आयतकार। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन से मानव संसाधन के प्रकार हैं? ऑप्शन ए है ज्ञान, बैंक, दृष्टिकोण, बुद्धि या फिर मिट्टी। ये सारे ही कूट में है और 2017 यूजीसी नेट में पूछा गया क्वेश्चन है। तो ज्ञान जानते हैं हम कि ये मानवीय संसाधन के अंतर्गत आते हैं, तो दो ऑप्शन में तो दो ऑप्शन में वन नंबर दिया नहीं गया है तो ये ऐसे ही कट गए। बैंक, बैंक मानवीय संसाधन के अंतर्गत नहीं आता है तो ऑप्शन ए भी कट गया।
बचा क्या? ऑप्शन बी। तो 125 नंबर क्वेश्चन का आंसर बी होगा, ऑप्शन बी, ऑप्शन बी सही होगा। मानवीय संसाधन के अंतर्गत आते हैं ज्ञान, दृष्टिकोण एवं बुद्धि, ये मानवीय संसाधन के अंतर्गत आते हैं। हम आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि T Q T Q M में निम्नलिखित उप प्रणाली होती है, तो कौन सी होती है? मानव संसाधन विकास, ग्राहक फोकस, शून्य बजट, प्रचलनों संबंधी नीतिगत उपागम, कुल कर्मचारी भागीदारी या फिर मॉड्यूल उपकरण। तो 126 नंबर क्वेश्चन को कूट में आंसर देना है। तो इसमें कूट में आंसर देना है, ए बी सी डी करके कूट दिया गया है पर उसे इंक्लूड नहीं किया गया है। तो मैं इसका आंसर डायरेक्ट बता देती हूँ। इसका आंसर हो जाएगा टी क्यू एम में निम्नलिखित उप प्रणाली कौन कौन सी है, तो इसमें सबसे पहले आ जाएगा मानव संसाधन एवं विकास। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, सॉरी, मानव संसाधन एवं विकास एंड दूसरे पे आ जाएगा ग्राहक फोकस, दूसरे पे आएगा ग्राहक फोकस एंड तीसरे पे आएगा प्रचलनों संबंधी नीतिगत उपागम एंड ला, एंड लास्ट होगा कुल कर्मचारी भागीदारी। तो ये चारे ही टी क्यू एम में निम्नलिखित उप प्रणाली होती है। पहला होगा मानव संसाधन विकास, दूसरा होगा ग्राहक फोकस, तीसरा होगा प्र-, प्रचलनों संबंधी नीतिगत उपागम एंड चौथा ला-, एंड चौथा एंड लास्ट होगा कुल कर्मचारी भागीदारी। हम आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ये भी यूजीसी नेट 2017 में पूछा गया क्वेश्चन है। हर्ज़बर्ग के उत्प्रेरक सिद्धांत में निम्नलिखित में से कौन से उत्प्रेरक सूचीबद्ध है? तो कौन से है? यहाँ कूट में आंसर दिया गया, आपको कूट में आंसर देना है। तो इसका आंसर क्या होगा? 127 नंबर का आंसर होगा option number C, option C सही होगा। पहले आएगा चुनौतीपूर्ण कार्य, सबसे पहले आएगा चुनौतीपूर्ण कार्य एंड सेकंड आएगा शारीरिक आवश्यक, नहीं सॉरी, नौकरी में विकास एंड लास्ट आएगा मान्यता। तो हर्ज़बर्ग के उत्प्रेरक सिद्धांत में निम्नलिखित में से कौन से उत्प्रेरक सूचीबद्ध है? तो सारे चुनौतीपूर्ण कार्य, नौकरी में विकास एवं मान्यता। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ये भी यूजीसी नेट 2017 में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित अधिक उप-, अधिक अनुभवों को एडगर डेल के अनुभव शंकु के अनुसार पिरामिड के ऊपर की ओर व्यवस्थित करें। तो इसका ऑप्शन ए होगा नाटकीय अनुभव, बी होगा क्षेत्र, सी प्रदर्शन, डी उद्देश्य परक अनुभव का अपवर्तन एंड ई होगा प्रदर्शन, एफ हो जाएगा नए प्राप्त अनुभव। तो नीचे कूट दिया गया है, कूट में आंसर देना है। तो 128 नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? तो 128 नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
ऑप्शन सी सही होगा। इसमें आएगा सबसे अनुभव शंकु के अनुसार पिरामिड के ऊपर से नीचे की ओर व्यवस्थित करना है एडगर डेल के अनुसार। तो इसमें सबसे पहले आ जाएगा उद्देश्य परक अनुभवों का परिवर्तन, अपवर्तन। नेक्स्ट आ जाएगा, नहीं आ, हाँ सही है। नेक्स्ट आएगा कि नए प्राप्त अनुभव, उसके बाद से आ जाएगा नाटकीय अनुभव, देन आएगा देन आएगा उसके बाद से प्रदर्शन करना, फिर क्षेत्र का दौरा, फिर उसके बाद सबसे लास्ट में आएगा प्रदर्शन, ये लास्ट में आएगा। चलिए आते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा एक मानव संसाधन है? सीमांत लाभ, स्थान, समय या फिर जल। ये देख सकते हैं आप यूजीसी नेट 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो निम्नलिखित में से कौन सा एक मानव संसाधन है? तो एक सौ उनतीस नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? तो इसका क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन सी, समय। समय को मानवीय और अमानवीय संसाधन दोनों में माना गया है, तो समय मानवीय संसाधन होगा क्योंकि उसकी जगह यहाँ पे कोई और ऑप्शन अवेलेबल है नहीं। तो ऑप्शन सी इसके सही होंगे, ऑप्शन सी इसके सही होंगे। समय को निम्नलिखित में से समय एक मानवीय संसाधन है। ग्रास एवं कैंडल के साधनों को मानवीय संसाधन और अमानवीय संसाधन के रूप में वर्गीकृत किया गया है। ग्रास एवं कैंडल का ही नहीं, ग्रास एवं कैंडल के साथ साथ निकिल एवं डार्सी को भी मानवीय और अमानवीय में बांटा गया है। संसाधनों को अमानवीय और अमानवीय में उन्होंने बांटा है, जिसमें उन्होंने मानवीय संसाधन की व्यवस्था पर अधिक बल दिया है ग्रास एवं कैंडल ने। अर्थात ऐसे साधन जो व्यक्ति में पाए जाते हैं मानवीय संसाधन कहलाते हैं। जो साधन व्यक्ति के अंतर्गत निहित होते हैं वो मानवीय संसाधन कहलाते हैं। हम आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से क्या अंतर्वैयक्तिक मानवीय संसाधन है? तो इनमें से क्या अंतर्वैयक्तिक मानवीय संसाधन है? ये यूजीसी नेट 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो उदाहरण है विद्यालय है या जन परिवहन है, कौशल अभिवृद्धि या फिर ज्ञान है, वायु स्थान तापक्रम है, कार गृह एवं फर्नीचर है। तो 130 नंबर क्वेश्चन के आंसर क्या होगा? ऐसा क्या क्या है जो कि मानव के अंतर्निहित है? तो वह है ऑप्शन बी। ऑप्शन बी कौशल अभिवृद्धि एवं ज्ञान अंतर्व्यक्तित्व मानवीय संसाधन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ये भी यूजीसी नेट 2019 का पूछा गया क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किससे परिवार के साधन को अधिकतम बढ़ाया जा सकता है? तो यहाँ पे ऑप्शन दिए गए ऑप्शन ए है लक्ष्यों का सावधानीपूर्वक चयन, बी है सकारात्मक प्रवृत्ति, सी है मीडिया के कार्य एंड डी है संसाधनों का वैकल्पिक उपयोग। यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं, तो क्या होगा? तो ऑप्शन सी जिस जिस में होगा वो सारे ही आंसर कट हो जाएंगे। तो 131 नंबर क्वेश्चन का हो जाएगा answer option number C, option C. तो कौन सा है पारिवारिक संसाधन को अधिकतम बढ़ाया जा सकता है? तो सबसे पहले आते हैं लक्ष्यों का सावधानीपूर्वक चयन, नेक्स्ट हो जाएगा सकारात्मक प्रवृत्ति एंड उसके बाद हो जाएगा संसाधनों का वैकल्पिक उपयोग। ये सारे ही सही है, मीडिया के कार्य नहीं आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ये टीजीटी 2019 में पूछा गया क्वेश्चन है। टीजीटी 2019 का प्रीवियस ईयर का पेपर मैंने इधर ही कुछ समय पहले बहुत ही अच्छे तरह से एक्सप्लेन करके डाला था, बट आप में से बहुत कम लोगों ने उसे देखा एंड लाइक किया, तो मुझे लगा शायद आप लोगों को वैसा वीडियो देखना पसंद नहीं है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन, तो मैंने ऐसे प्रैक्टिस सेट लाना स्टार्ट कर दिया है। अगर आपको अच्छा लगे या फिर आपके मन में कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। आपके सुझाव अगर हमें अच्छे लगे तो हम उस पर कार्य करेंगे। तो आते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे कि डैश प्रबंधन निर्णयों पारिवारिक संसाधनों के प्रयोग की प्रक्रिया बनाने की एक श्रृंखला का बना है। तो परिवार, घर, पर्यावरण एवं कौशल, ये टीजीटी 2019 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो 132 नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ऑप्शन बी घर, घर, घर प्रबंधन निर्णय और पारिवारिक संसाधनों के प्रयोग की प्रक्रिया बनाने की एक श्रृंखला का बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि कौन सा मानवीय और गैर मानवीय संसाधन दोनों का उदाहरण है? तो ऊर्जा, कौशल, क्षमता एवं रुचि, ये टीजीटी 2019 का पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो कौन सा है? तो ऊर्जा और समय को हम मानवीय और गैर मानवीय दोनों में ही मानते हैं। ऑप्शन ए सही होगा। ऊर्जा मानवीय और गैर मानवीय दोनों का ही साधन है, संसाधन का उदाहरण है। व्यवस्था की परिभाषा में साधनों का महत्व स्पष्ट रूप से दृष्टिगत होता है। अपने उपलब्ध संसा अपने उपलब्ध साधनों के उपयोग द्वारा ही कोई व्यक्ति परिवार या अपने निर्धारित लक्ष्यों की प्राप्ति करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
ये क्वेश्चन भी टीजीटी 2019 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो डैश एक संसाधन है जो हम सब, जो हम सब साझा करते हैं, हालाँकि यह वो है जिसके प्रति हम सामान्यतः लापरवाह रहते हैं। तो क्या होगा? धन, समय, ऊर्जा एवं जल। तो कौन सा ऐसा संसाधन है जिसे हम सब मिलकर साझा करते हैं? तो इससे भी आप इजीली समझ सकते हैं, समय से तो बेटर कुछ हो नहीं सकता। समय सबको ही 24 घंटे मिलते हैं। अब इस 24 घंटे का कोई कैसे इस्तेमाल करता है ये उस पर डिपेंड करता है। तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। समय एक ऐसा संसाधन है जो हम सब साझा करते हैं, हालाँकि यह वो है जिसके प्रति हम सब लापरवाह रहते हैं, सोचते हैं कि आज नहीं कल करेंगे। तो ये हमेशा याद रखिएगा, कल करे सो आज, आज करे सो अभी, पल में परलय होएगी, बहुरी करे तो कब। आते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि मानव वृहत स्तर पर समुदाय द्वारा स्वीकृत नहीं है, ये टीजीटी 2019 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो डैश मानव बृहत स्तर पर समुदाय द्वारा स्वीकृत नहीं है, तो परंपरागत ए और डी दोनों, न तो ए न डी और परिवर्तनशील। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, परिवर्तनशील। परिवर्तनशील मानव बृहद स्तर पर समुदाय द्वारा स्वीकृत नहीं है। हम आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये यूजीसी नेट 2015 का पूछा गया क्वेश्चन है। यूजीसी नेट 2015 का पूछा गया क्वेश्चन है। कामकाजी महिलाओं के समय और ऊर्जा की मांग विभिन्न पारिवारिक जीवन चक्र में एक तरह की है। पारिवारिक जीवन चक्र की आवश्यकताओं पर ध्यान दिए बिना समय प्रबंधन की तुलना में ऊर्जा प्रबंधन अत्यधिक कठिन और जटिल है। तो यहाँ नीचे कूट दिया गया, अब कूट में आंसर देना है। तो 136 नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ऑप्शन सी होगा, एक गलत होगा क्योंकि पारिवारिक जीवन चक्र में सभी महिलाओं में समय और ऊर्जा की मांग एक जैसा नहीं होता है। एंड नेक्स्ट है कि आर सही है, तो पारिवारिक जीवन चक्र की अवस्थाओं पर ध्यान दिए बिना समय प्रबंधन की तुलना में ऊर्जा प्रबंधन अत्यधिक कठिन और जटिल हो जाएगी, ये सही है। हम आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि तीन कौशल पद्धतियों के संदर्भ में प्रबंधकीय कौशल वर्गीकृत होता है। एंड आर कारण बता रहा है कि किसी प्रबंधक में मानवीय कौशल मान, किसी प्रबंधक में मानवीय कौशल, वैचारिक कौशल और विपणन कौशल जैसे कौशलों की आवश्यकता होती है। यहाँ भी हमें कूट में आंसर देना है। तो कूट में आंसर देना है तो कौन सा सही होगा? एक सौ सैंतीस नंबर क्वेश्चन का इसका आंसर सही होगा ऑप्शन नंबर बी। ए और आर दोनों ही सही होंगे। तीन कौशल पद्धतियों के संदर्भ में प्रबंधीय कौशल वर्गीकृत होता है। एंड किसी प्रबंधक में मानवीय कौशल, वैचारिक कौशल और विपणन कौशल जैसे कौशलों की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि पारिवारिक बजट भविष्य के खर्चों को अलग-अलग श्रेणियों के अंतर्गत प्रदर्शित करने का एक तरीका है। एंड कारण बोलता है कि यह उनको अपनी आमदनी के अंतर्गत जीने में मदद करता है। तो कौन सा क्वेश्चन सही, कौन सा आंसर सही होगा? यहाँ भी हमें कूट में आंसर देना है। तो इसका आंसर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। पारिवारिक बजट भविष्य के खर्चों को अलग-अलग श्रेणी के अंतर्गत प्रदर्शित करने का एक तरीका है, क्योंकि यह आपको अपनी आमदनी के अंतर्गत जीने में मदद करता है। दोनों ही सही होंगे। आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कथन और कारक में ही है कि प्रचुर साधनों का, प्रचुर साधनों का होना तथा पारिवारिक लक्ष्यों का अधिक प्राप्ति करना व्यवस्था के लिए एक चुनौती है। एंड नेक्स्ट है कारण के कि आगत का घटना और उत्पादन को अधिकतम करना व्यवस्था का सार सिद्धांत है। तो यहाँ पे ही हमें कूट में आंसर देना है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? 139 का आंसर क्या होगा? तो 139 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ए गलत है परंतु आर सही है। प्रचुर साधनों का होना पारिवारिक लक्ष्यों को की अधिक प्राप्त करना व्यवस्था के लिए एक चुनौती नहीं है। यह, यह नियोजन का परिणाम है, क्योंकि नियोजन जितना अच्छा होगा उतना ही लक्ष्यों की प्राप्ति अच्छी होगी। तो ऑप्शन बी सही होगा, एक गलत है, ये चुनौती बोल दिया है, चुनौती नहीं बोला रहता तो ये आंसर सही हो जाता। नेक्स्ट है कि 140 क्वेश्चन है कि एक पारिवारिक बजट भविष्य में विभिन्न मदों पर होने वाले खर्चों का विस्तृत ब्यौरा है। एंड नेक्स्ट है कारण में कि यह परिवार को पारिवारिक आय के अंतर्गत अंतर्गत रहने में मदद करता है। तो क्या होगा, कूट में आंसर देना है हमें। तो 140 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ए और आर दोनों ही सत्य होंगे। बी एक, एक पारिवारिक बजट भविष्य में विभिन्न मदों पर होने वाले खर्चों का विस्तृत ब्यौरा है।
विभिन्न सॉरी 140 क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ए और आर दोनों सही है। एक पारिवारिक बजट भविष्य में विभिन्न मदों पर होने वाले खर्चों का विस्तृत ब्यौरा है, क्योंकि यह परिवार को पारिवारिक आय के अंतर्गत रहने में मदद करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 141, परिवार, पारिवारिक छुपी आय के पहलुओं की पहचान करना है। इनमें से कौन पारिवारिक छुपी आय की पहलू है? पहला है सामुदायिक सुविधा, दूसरा है सौदा से होने वाले उपभोक्ता बचत, तीसरा है गिरवी, चौथा है कार्यस्थल से प्राप्त फायदे एंड पांचवा है बैंक से मिले कर्ज। यहाँ पे हमें कूट में आंसर देना है। ये यूजीसी नेट 2016 का पूछा गया क्वेश्चन है। तो क्या होगा आंसर इसका? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। पारिवारिक छुपी आय का पहलुओं की पहचान करना है तो छुपी आय कौन सी है? तो सामुदायिक सुविधा, ऑप्शन ए सही है। एंड सौदा से होने वाले उपभोक्ता बचत एंड फाइव नंबर हो जाएगा बैंक से मिले क, नहीं नहीं वो नहीं, कार्यस्थल से प्राप्त फायदे, चार नंबर हो जाएगा कार्यस्थल से प्राप्त फायदे। हम आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि सूची एक को सूची दो से मिलान करना है और यहाँ पे भी कूट दिया गया है। चलिए आइए देखते हैं कि मिलान में क्या करना है हमें। 143 है तो सूची एक से सूची दो को मिलान करना है। तो प्रभावशाली तत्व कौन से हो जाएँगे? तो प्रभावशाली तत्व होंगे प्रवृत्ति एवं रुचि। यहाँ से भी ऐसे मिला सकते हैं हम। प्रभावशाली तत्व हो जाएँगे प्रवृत्ति एवं रुचि। शारीरिक तत्व, ऑप्शन बी का हो जाएगा शारीरिक तत्व, तो शारीरिक तत्व हो जाएँगे मानव ऊर्जा। एंड बौद्धिक तत्व, बौद्धिक तत्व हो जाएँगे सोच एवं ज्ञान। एंड एवं कालगत तत्व हो जाएगा समय। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि भौतिक साधनों में टिकने वाली वस्तु है तो कौन सा है? पैसा है, कुशलता और क्षमता है, मानव की ऊर्जा है एवं समय है। तो 144 नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? ये सॉरी ये यूजीसी नेट 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो भौतिक साधन, भौतिक साधन में टिकने वाले वस्तु है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी समय। भौतिक साधनों में टिकने वाले वस्तु समय होते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि मानवीय पूंजी में निवेश, विनिवेश एक एक के अतिरिक्त सभी में किया जाता है। इसको थोड़ा जूम कर देते हैं क्वेश्चन को। तो मानवीय पूंजी में निवेश निम्न निम्न एक के अतिरिक्त सभी में किया जाता है। तो कौन सा है? बच्चे को कील ठोकना सिखाना, पौष्टिक आहार एक क्रय करना एवं परोसना, महाविद्यालय शिक्षा पर खर्च करना एवं टाइपराइटर खरीदना। तो 145 का आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बच्चों को कील ठोकना सिखाना। इसका हो जाएगा ऑप्शन ए, बच्चों को कील ठोकना सिखाना। मानवीय पूंजी में विनिवेश निम्न प्रकार से किए जाते हैं। पौष्टिक आहार क्रय करना एवं परोसना, महाविद्यालय शिक्षा पर खर्च करना, टाइप टाइपराइटर खरीदना टाइपराइटर खरीदना आदि। इन सबसे मानवीय पूंजी में विनिवेश होते हैं, मतलब मानव की शक्ति लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 146 ये भी क्वेश्चन यूजीसी नेट 2007 में पूछा गया क्वेश्चन है। 2007 में पूछा गया क्वेश्चन है, निम्न निम्नलिखित में से कौन एक मानव संसाधन नहीं है? तो ऑप्शन ए है ऊर्जा, बी है समय, सी है धन एंड डी है ज्ञान। तो निम्नलिखित में से कौन सा एक मानवीय संसाधन नहीं है? जैसा कि हमने शुरू स्टार्टिंग से ही मैं बता रही हूँ कि समय एवं ऊर्जा को मानवीय और गैर मानवीय दोनों में काउंट करते हैं। तो यहाँ पे पूछ रहा है निम्न में से कौन सा मानवीय संसाधन नहीं है, तो सिर्फ एक ही दिख रहा है, वो है धन। ऑप्शन सी सही होगा। मानवीय संसाधन में दो साधन सम्मिलित है जो कि जो मनुष्य में वंशागत वंशागत होते हैं, अर्थात वे उससे अलग नहीं किए जा सकते। तो कुछ मानवीय साधन भौतिक साधनों से अधिक सूक्ष्म होते हैं, जैसे कि ज्ञान, कुशलता एवं योग्यता, समय और ऊर्जा ऐसे महत्वपूर्ण मानवीय साधन है जो पारिवारिक सदस्यों में पाए जाते हैं। अमानवीय संसाधनों की अपेक्षा अधिक महत्वपूर्ण होते हैं मानवीय संसाधन। आते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिक्षा का सबसे महत्वपूर्ण कार्य है। तो शिक्षा का सबसे महत्वपूर्ण कार्य क्या है? आर्थिक विकास, मानवीय संसाधन विकास, औद्योगिक विकास, राजनीतिक विकास। ये जीआईसी जीआईसी प्रवक्ता एग्जाम 2015 का पूछा गया क्वेश्चन है। 147 का आंसर हो जाएगा। 147 का आंसर होगा ऑप्शन बी।
मानवीय संसाधन विकास, शिक्षा का सबसे महत्वपूर्ण कार्य है मानवीय संसाधन विकास। विश्व के सभी विद्वानों ने मानव के विकास पर बल दिया है। उनका कहना है कि मानव रत्न अनमोल है और मानव कल्याण हेतु कार्य करने वाले व्यक्ति ही जीवित जीवित कहलाने का अधिकारी है। आते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि साधनों का उपयोग तुलनात्मक रूप से परिवार जीवन चक्र के डैश चरण में कम होता है। शुरुआती, विस्तृत, सिकुड़न या फिर सामान्य। ये असिस्टेंट प्रोफेसर प्रवक्ता एग्जाम 2014-15 दोनों में पूछा गया क्वेश्चन है। 149 तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, शुरुआती दौर में हमें कम होती है ज़रूरत। तो शुरुआती अवस्था में प्रारंभिक शुरुआती अवस्था को ही प्रारंभिक अवस्था कहते हैं। पारिवारिक पारिवारिक जीवन चक्र की पहली पहली अवस्था प्रथम अवस्था कहलाती है। इसमें दो भिन्न भिन्न परिवारों की संस्कृतियों के जीवन दर्शन मूल्य से आए वयस्क स्त्री पुरुष वयस्क स्त्री पुरुष विवाह सूत्र में बनकर परिवार का निर्माण करते हैं। इस अवस्था में खर्चे और आय, खर्चे कम और आय अधिक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि अमानवीय साधन अथवा भौतिक साधन कौन सा है? तो रुचि, शक्ति, ज्ञान एवं धन। तो अमानवीय साधन एवं भौतिक साधन कौन से होंगे? तो 151 के क्वेश्चन के आंसर क्या हो जाएगा? अमानवीय संसाधन एवं भौतिक संसाधन कौन होंगे? रुचि, शक्ति, ज्ञान एवं धन। तो 151 का आंसर हो जाएगा बी। हाँ, बी हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा बी। अमानवीय अथवा भौतिक संसाधन शक्ति है। शक्ति का उपयोग यदि मानव सेवा के लिए किया जाए तो उत्तम होता है, लेकिन यदि शक्ति प्रदर्शन के लिए किया जाए तो वह अमानवीय होता है। शक्ति होगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ये टीजीटी 2005 में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कार्य निष्पादन के लिए आवश्यक संसाधनों एवं पारिवारिक सदस्यों के कार्य को संयुक्त और समन्वित करने की प्रक्रिया यह है। तो इसके ऑप्शन है, ऑप्शन ए है योजना बनाना, बी है संगठन करना, सी है नियंत्रित करना एवं डी है कार्यान्वित करना। तो एक सौ बावन नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? तो इसके आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए योजना बनाना।
योजना बनाना कार्य निष्पादन के लिए आवश्यक साधनों और पारिवारिक सदस्यों के कार्य को संयुक्त अथवा समन्वित करने की प्रक्रिया योजना बनाना है। इससे कार्य सुगम ढंग से संपन्न योग्यताएँ हैं। हम आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निखिल और डार्सी के अनुसार अमानवीय साधन है समय, शक्ति समय, शक्ति, भावनाएँ एवं योग्यता। ये ये टीजीटी 2010 में पूछा गया क्वेश्चन है। निखिल एवं डार्सी के अनुसार अमानवीय साधन है शक्ति, भावना एवं योग्यता, ये तो सारे ही मानवीय में है, लेकिन निखिल एवं डार्सी ने समय को अमानवीय माना है, ग्रास एवं कैंडल ने समय को मानवीय माना है। तो इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि मानव के ज्ञान की अभिवृत्तियाँ कहलाती हैं अमानवीय साधन, मानवीय संसाधन, इनमें से दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो 154 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मानव की ज्ञान की अभिवृत्तियाँ मानवीय साधन कहलाती हैं। ऑप्शन बी सही होगा। मानव की ज्ञान, कुशल, अभिवृत्तियाँ, रुचियाँ आदि मानवीय संसाधन है। धन भौतिक वस्तुएँ जैसे कि मकान, गाड़ी आदि सामुदायिक वस्तुएँ अमानवीय या फिर भौतिक संसाधन के अंतर्गत आते हैं। आते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से कौन सा समूह अमानवीय संसाधनों का है? तो आय, शक्ति, समय, बिजली, समय एवं आय, समय, मुद्रा, रुचि एवं कौशल या फिर समय, मुद्रा और योग्यता। तो कौन सा हो जाएगा? 155 नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? तो आप देख रहे हैं कि इन दोनों में मुद्रा है तो ये तो ऐसे ही कट गए, बचा ये तो बिजली, यहाँ बिजली है, यहाँ पे भी मुद्रा दिया गया है तो ये भी कट गया, तो बचा एक ऑप्शन ए। तो निम्न में से कौन सा समूह अमानवीय संसाधनों का है? तो वो है आय, शक्ति और समय। ऑप्शन ए सही होगा। अमानवीय संसाधन है आय, शक्ति।
अमानवीय संसाधन। अच्छा, यहाँ पे अमानवीय संसाधन पूछ रहा है तो सब में इसमें रुचि है, योग्यता है और यहाँ समय है, तो इसलिए ये तीनों कट गए हैं। अमानवीय संसाधन होगा आय, शक्ति और समय। आय किसी व्यक्ति को अपने प्रयत्न, सेवा या संपत्ति के उपयोग के बदले किसी निश्चित अवधि के अंतर अंदर जो धन प्राप्त होता है उसे अर्थशास्त्र में आय कहा जाता है। हम आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि ज्ञान है, ज्ञान क्या है? मानवीय स्रोत है, गैर मानवीय स्रोत है, नवीनकरणीय स्रोत है या फिर गैर पारंपरिक स्रोत है। ये टीजीटी 2005 में पूछा गया क्वेश्चन है। ये टीजीटी 2005 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो ज्ञान क्या है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, ज्ञान मानवीय स्रोत है, क्योंकि व्यक्ति किसी कार्य को पहले करने के पहले विचार अवश्य ही करता है, वह चाहे कार्य त्वरित हो या फिर दीर्घकालीन। तो इसका आंसर हो जाएगा मानवीय स्रोत, ऑप्शन ए। इसका आंसर होगा, उसका आंसर था मानवीय स्रोत। आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। समय, धन, वस्तुएँ एक एवं संपत्ति साधन है, भौतिक साधन, मानवीय संसाधन, कोई नहीं या फिर सार्वजनिक। ये टीजीटी 2006 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो समय, धन, वस्तु एवं संपत्ति क्या कैसा साधन है? तो ये भौतिक साधन के अंतर्गत आएँगे, भौतिक साधन के अंतर्गत आएँगे। गृह व्यवस्था में साधनों का अत्यधिक महत्व होता है। गृह गृह कार्य व्यवस्था में सहायक साधनों को तीन प्रकार से वर्गीकृत किया गया है, भौतिक, मानवीय, भौतिक भौतिक, मानवीय एवं सार्वजनिक साधन। समय, धन, वस्तु एवं संपत्ति भौतिक साधन के अंतर्गत आते हैं। परिवार के सदस्यों की संख्या, रुचि, व्यवहार एवं मनोकृत ज्ञान एवं प्रवणता आदि मानवीय व्यवहार के अंतर्गत आते हैं। विद्यालय, अस्पताल, पुस्तकालय, बैंक, डाकघर, बीमा, बीमा निगम, बीमा और डाकघर, डाकघर, धार्मिक स्थल आदि, धार्मिक स्थल आदि सार्वजनिक साधन के अंतर्गत आते हैं। हम आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसी हमारी आवश्यकताओं को पूरा करने और लक्ष्यों तक पहुँचने के साधन के रूप में परिभाषित किया गया है। ये टीजीटी झारखंड 2017 का पूछा गया क्वेश्चन है। टीजीटी झारखंड 2017 का पूछा गया क्वेश्चन है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यहाँ पे आंसर दिया गया है। तो संसाधन हमारी आवश्यकताओं को पूरा करने और हमारे लक्ष्यों तक पहुँचने के साधन के रूप में परिभाषित किया गया है। आते हैं अपने नेक्स्ट एवं लास्ट क्वेश्चन पे।
नेक्स्ट एवं लास्ट क्वेश्चन है कि गैर मानव संसाधन इनमें से किस रूप में जाने जाते हैं? तो इसका भी आंसर इसमें टिक किया गया है। ये टीजीटी झारखंड 2017 का पूछा गया क्वेश्चन है। गैर मानवीय संसाधन इनमें से भौतिक संसाधन के अंतर्गत आते हैं। तो ये थे परिवार, पारिवारिक, ये थे पारिवारिक साधन एवं मानवीय एवं गैर मानवीय संसाधन से रिलेटेड क्वेश्चन। वीडियो आपको कैसी लगी, नेक्स्ट किस टॉपिक पे आप देखना चाहते हैं तो कमेंट सेशन में ज़रूर बताइएगा, उस टॉपिक से आपके लिए क्वेश्चन लाया जाएगा। और किसी टॉपिक पे अगर आपको थ्योरी चाहिए तो आप वो भी बताइएगा, आपको उस टॉपिक से थ्योरी भी अवेलेबल कराया जाएगा। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आपका एक लाइक, एक शेयर, एक सब्सक्राइब मुझे मोटिवेट करता है, तो मुझे मोटिवेट करते रहिए ताकि मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियो बनाती रहूँ। Thanks for watching.